ये अवसर इसलिए भी विशेश हैं क्योंकि इस वर्ष पूरा विश्व महत्मा गांधी की एक सो पचासवी जैनती मना रहा है। सत्य वारहिंसा का उनका संदेश विश्व की शांती, प्रगती और विकास के लिए आज भी प्रासंगिक है। अध्यक्ष महोदाएं, इस वर्ष दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव हुआ, दुनिया के सबसे बड़े लोक्तत्र में, दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों ने वोट दे कर, मुझे और मेरी सरकार को पहले से ज़्यादा मजबूत जनादेश दिया। और इस जनादेश की वज़से ही, आज फिर मैं यहाँ आप सब के बीच हूँ। लेकिन इस जनादेश से निकला संदेश इससे भी ज़्यादा बड़ा है, ज़्यादा व्यापक है और ज़्यादा प्रेरक है। अध्यक्ष महोद है, जब एक विकासिल देश दुनिया का सबसे बड़ा स्वच्छता अभ्याद, सफलता पूर्वक संपन्न करता है, सिरफ पांच साल में ग्यारा करोर से ज़्यादा साउचालाय बनाकर अपने देशवाच्छियों को देता है, तो उसके साथ बनी व्यवस्ताएं पूरी दुनिया को एक प्रेरक संदेश देती है। जब एक विकांच सिल देश दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ एश्वान स्कीम सफलता पूर्वक चलाता है, पच्चास करोर लोगों को हर साल पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविधा देता है, तो उसके साथ बनी सम्वेधन सिल व्यवस्ता पूरी दुनिया को एक नया मार्ग दिखाती है। जब एक विकासिल देश दुनिया का सबसे बड़ा फाइनांसियल इंक्लूजन कारकम सफलता पूर्वक चलाता है, सिर्फ पांच साल में 37 करोर से ज़्यादा गरीबों के बैंक खाते खोलता है, तो उसके साथ बनी विवस्ताएं पूरी दुनिया के गरीबों में एक विश्वास पैदा करती है। प्रश्टाचार को रोक कर करीब 20 बिलियन डॉलर से ज़्यादा बचाता है, तो उसके साथ बनी आधुनिक विवस्ताएं पूरी दुनिया के लिए एक नई उम्मीद बन करके आती है। अध्यक्ष महोदय, मैंने यहां आते वक्त सेयुत्त राज की इमारत की दिवार पर पड़ा, नो मौर सिंगल यूज प्लास्टिक, मुझे इस सभा को बताते हुए खुशी हो रही है, कि आज जब मैं आपको संबोदित कर रहा हैं, तब इस वक्त, आज भी हम पूरे भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए, एक बड़ा अभ्यान चला रहे हैं, आने वाले पांच वर्सों में हम जल्द सवरक्षन को बढ़ावा देने के साथ ही, पंदरा करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोडने वाले हैं, आने वाले पांच वर्सों में हम अपने दूर दराज के गावों में सबा लाग किलोमेटर से जादा नई सडके बनाने जा रहे हैं, वर्स ट्वेंटी ट्वेंटी टू जब भारत अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्स का पर्व मनाएगा, तब तक हम गरीबों के लिए दो करोड और घरों का निर्मान करने वाले हैं, विश्वने बले ही टीबी से मुक्ती के लिए वर्स ट्वेंटी थर्टी तक का समय रखा, लेकिन हम दो हजार पचीश तक भारत को टीबी मुक्त करने के लिए काम कर रहे हैं, सवाल ये हैं कि आखिर ये सब हम कैसे कर पा रहे हैं, आखिर नए भारत में बढ़लाव तेजी से कैसे आ रहा है, अध्यक्ष महोदय, भारत हजारों वर्स पुरानी एक महान संस्कृती है, जिसकी अपनी जीवन परंपराएं हैं, जो वैश्विक सपनों को अपने में समेटे हुए हैं, हमारे संस्कार, हमारी संस्कृती जीव में शीव देखती हैं, इसलिए हमारा प्रान तत्व है कि जन भागीदारी से जन कल्यान, और ये जन कल्यान भी सिरफ भारत के लिए नहीं, जग कल्यान के लिए हो, जन कल्यान से जग कल्यान, और तभी तो हमारी प्रेर्णा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और ये सिर्फ भारत की सिमाओं में सिमित नहीं है, हमारा परिश्रम न तो दयाभाव है, और नहीं दिखावा, ये सिर्फ और सिर्फ कर्तव्य भाव से प्रेरीथ है, हमारे प्रेयास, एक सो तीस करोड भारतियों को केंद्र में रख कर हो रहे हैं, लेकिन ये प्रेयास, जिन सपनों के लिए हो रहे हैं, वो सारे विश्व के हैं, हर देश के हैं, हर समाज के हैं, प्रेयास हमारे हैं, परणाम सभी के लिए हैं, सारे संसार के लिए हैं, मेरा ये विश्वास दिनों दिन तब और भी द्रड हो जाता है, जब मैं उन देशों के बारे में सोचता हूँ, जो विकास की यात्रा मैं भारत की तरह ही, अपने अपने स्तर पर प्रेयास कर रहे हैं, जब मैं उन देशों के सुख दुख सुनता हूँ, उनके सपनों से परिचीत होता हूँ, तब मेरा ये संकल्प और भी पक्का हो जाता है, कि मैं अपने देश का विकास और भी तेज गती से करूँ, जिससे भारत के अनुभाव उन देशों को इभी काम आ सकेूँ, अध्यक्ष महोदाय, आज से तीन हजार वर्ष पुर्व, तीन हजार वर्ष पुर्व, भारत के महान कभी कणियन पुंगुन ड्रनार, उन्होंने विश्वकी प्राचिनतम भाषा तमील में कहा था, यादम उरे, यावरूम केडिर, यानि हम सभी स्थानों के लिए अपने पन का भाव रखते हैं, और सभी लोग हमारे अपने हैं, और ये तीन हजार साल पहले की बात कर रहा हूँ, देश की सिमाओं से परे, अपनत्व की यही भावना भारत भूमी की विशेष्टा है, भारत ने बीते पांच वर्षों में सदियों से चली आ रही, विश्व बंधुत्वा और विश्व कल्यान की उसमहान परंपरा को मजबूत करने का काम किया है, जो सयुक्तर रास की स्थापना का भी दे रही है, भारत जिन विश्वों को उठा रहा है, जिन नए वैश्विक मंचों के निर्मान के लिए, भारत आगे आया है, उसका अधार वैश्विक चनवतियां है, वैश्विक विश्व है और गंबीर समस्याओं के समाधान का सामुहिक प्रयास है, अध्यक्ष महोदय, अगर इतिहास और प्रयर केपिटा एमिशन के नजरिय से देखें, तो ग्लोबल वार्मिंग में भारत का योगदान बहुत ही कम रहा है, लेकिन इसके समाधान के लिए कदम उठाने वालों में भारत एक अग्रणी देश है, एक और तो हम भारत में चार सो पचास गिगावोट रिन्यूबल एनरजी के लक्ष पर काम कर रहे हैं, वही दूसरी और हमने इंटरनेशनल सोलार अलाइंस थाबिद करने की पहल भी की है, ग्लोबल बॉर्मिंग का एक प्रभाव ये भी है कि नेचरल डिजास्टर की संख्या और उनकी तिवरता तो बढ़ती ही जा रही हैं, उनका दाइरा और उनके नए नए स्वरूब भी सामने आ रहे हैं। इस स्थीटी को देखते हुए ही भारत में कोईलेशन फॉर डिजास्टर रेजिलियन्ट इंफरस्ट्रक्टर सी डी आर आई बनाने की पहल की है। दुनिया के देशों को इससे जोड़ने के लिए मैं निमंतन देता हूँ। इससे ऐसे इंफरस्ट्रक्टर बनाने में मदद मिलेगी जिन पर प्राकृतिक आपदाओं का प्रभाव कम से कम होगा। अध्यक्ष महोद है यूएन पिस्किपिंग मिशन्स में सबसे बड़ा बलिदान अगर किसी देश ने दिया है तो वो देश भारत है। हम उस देश के वासी हैं जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं शान्ती का संदेश दिया है। और इसलिए हमारी आवाज में आतंक के खिलाब दुनिया को सतर्क करने की गंबीरता भी है और आक्रोश भी। हम मानते हैं कि एक किसी एक देश की नहीं बलकि पूरी दुनिया की और मानवता की सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है। आतंक के नाम पर बटी हुई दुनिया उन सिध्धानतों को ठेश पहुचाती हैं जिनके आधार पर युएन का जन्म हुआ है। और इसलिए मानवता की खातिर आतंक के खिलाप पूरे विश्वका एक मत होना एक जुट होना मैं अनिवारिय समझता हूँ। अध्यक्ष महोदय आज विश्वका स्वरुप बदल रहा है। 21 सदी की आधुनिक टेकनलोजी, समाज जीवन, नीजी जीवन, अर्थववस्ता, सुरक्षा, कनेक्टिविटी और अंतराष्ट्य सबंधों में सामोहीग परिवर्तन ला रही है। इन परिश्थितियों में एक बिखरी हुई दुनिया किसी के हित में नहीं है, ना ही हम सभी के पास अपनी अपनी सीमाओं के भीतर सीमट जाने का विकल्प है। इस नए दौर में हमें मल्टिलेटरलिजम और सयुक्त राष्ट को नई शक्ती नई दिशा देनी ही होगी। अध्यक्ष महोदय सबा सो साल पहले भारत के महान अध्यात्मिक गुरू स्वामी विवेकानन जी ने अमेरिका में शिकागो में वर्ल पार्लेमेंट ऑफ रिलीजन के दवरान विश्व को एक संदेश दिया था। ये संदेश था हार्मनी एंड पीस एंड नौट डिसेंशन विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का आज भी अंतर राष्टिय समुदाय के लिए यही संदेश है हार्मनी एंड पीस। बहुत बहुत धन्वार। अर्णाओ